Welcome to target with S दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल सी के आज की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। यूपी ट्रिपल सी में क्या चल रहा है, इसके बारे में जानकारी दी जाएगी और दस हज़ार आठ सौ प्लस पदों पर वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसकी जानकारी देंगे। Agriculture की नई भर्ती एक आई है ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ, इसकी जानकारी देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल सी के बारे में। तो यूपी ट्रिपल सी जो है, कल पीटी का रिजल्ट आने को था, लेकिन मीटिंग पोस्टपोन कर दी गई, ठीक है। फिर न्यूज़ निकल के आई कि पीटी का रिजल्ट जो है वो 20 जनवरी को जारी किया जाएगा, लेकिन अब जो न्यूज़ प्राप्त हो रही है उस हिसाब से 20 जनवरी को भी पीटी का रिजल्ट नहीं आ पाएगा। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो रही है उसमें, रिजल्ट को लेकर कुछ संशय है, इसलिए ये रिजल्ट थोड़ा लेट भी हो सकता है। लेकिन पच्चीस, बीस से पच्चीस जनवरी के आसपास ये रिजल्ट देखने को मिल सकता है, ठीक है। और आगे जो भी अपडेट होगी आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो रिजल्ट तो इसी हफ्ते में आना है और सब कुछ ठीक रहा तो बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और ज़्यादा लेट हुआ तो पच्चीस, पच्चीस से ज़्यादा उधर नहीं जाएगा, पच्चीस से पहले पहले ये रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो पीटी के बाद योजना बनी थी जेई 2016 का रिजल्ट, मतलब जेई 2016 का रिजल्ट जारी करने के लिए योजना बनी थी, क्योंकि ईडब्ल्यूएस का मैटर था इसमें, वो सुलझा लिया गया है और अब ये रिजल्ट बन के तैयार है। और कल अपलोड भी किया जा रहा था, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से जेई 2016 का रिजल्ट नहीं आ पाया। तो जेई 2016 का रिजल्ट आज आपको देखने को मिल सकता है ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। इसके अलावा कुछ योजना बन रही है, वीडियो 2018 की जो री एग्जाम होने वाला है उस पर भी कुछ निर्णय होने वाला है, ऐसी न्यूज़ निकल के आ रही है, तो उसके बारे में भी आप लोगों को बताया जाएगा जल्द ही। इसके अलावा बता दें कि कल लेखपाल कोर्ट अपडेट, कल लेखपाल का कोर्ट केस लगा हुआ था, तो उसमें लेखपाल भर्ती को रद्द करने के लिए जो है एफिडेविट जारी कोर्ट में सबमिट किया गया, ठीक है, काउंटर एफिडेविट। लेकिन आयोग जो है इस भर्ती को रद्द नहीं करेगा। एसटीएफ की तरफ से जांच भी लगभग कंप्लीट है और जो भी संदिग्ध हैं वो पकड़े जा चुके हैं, निकाले जा चुके हैं। तो अभी भी थोड़ा बहुत काम है एसटीएफ का जो बाकी है, अभी भी थोड़ी बहुत जांच चल रही है, इसलिए ये भर्ती रद्द नहीं होगी और आयोग जो है ये भर्ती पूरी करने के मूड में है। इसका ये भर्ती और इसका एग्ज़ाम कुछ भी रद्द नहीं होगा और यही जो कुछ हो चुका है वही रहेगा सेम। और अब इसका रिजल्ट जो है पूरी प्रोसेस होने के बाद, पूरी जांच कंप्लीट होने के बाद इसका लेखपाल का रिजल्ट भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। लेकिन कब तक आएगा ये कहना अभी मुश्किल है, क्योंकि जांच चल रही है। जांच के बाद जो भी अपडेट होगा आप लोगों को बता दिया जाएगा। इसके अलावा बता दें लोअर 2019 वालों का जो रिज़ल्ट आया था उसकी ज्वाइनिंग को लेकर जो फ़ाइल है वो विभागों को भेज दी गई है। और पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि फ़ाइल भेज दी जाएगी और अब U D L D A के बाद लोअर का ही काम चलेगा ज्वाइनिंग को लेकर, ठीक है। तो ज्वाइनिंग बहुत जल्द होने वाली है लोअर वालों की। इसके अलावा I T I अनुदेशक वालों को बताया था कि आप लोगों का फिर से ट्रेड भरवाई जाएगी कि कौन सी ट्रेड में आप लोग आवेदन करने वाले हैं, तो उसका लिंक बहुत जल्द एक्टिव किया जाएगा और बहुत ही जल्द आप लोगों से फिर से आवेदन लिए जाएंगे और जो ट्रेड है वो भरवाई जाएगी। और आप लोगों को बता दें, जे जब आप लोगों का पीटी का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद टेक्निकल, कंबाइंड टेक्निकल का रिजल्ट पे काम किया जाएगा और उसका रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। तो ये इतनी अपडेट हो गई यूपी ट्रिपल एस सी की। और अब बात करेंगे दस हज़ार आठ सौ प्लस वैकेंसी के ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी और Agriculture की नई भर्ती ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों आप लोग ये चैनल है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, टारगेट विद SAH नाम से Agriculture जॉब्स। यहाँ पे आप लोगों को सभी Agriculture जॉब्स की अपडेट और बाकी जॉब्स की भी अपडेट मिलती रहेंगी, ठीक है। तो S S C M T S notification जारी हो गया है, इसमें लगभग दस हज़ार आठ सौ अस्सी वैकेंसी हैं, दस हज़ार आठ सौ अस्सी से भी ज़्यादा, आठ सौ अस्सी, ठीक है, दस हज़ार आठ सौ अस्सी वैकेंसी हैं करीब, इसमें नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है। तो आप देख लीजिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये है और इसके आवेदन जो है अठारह एक दो हज़ार तेईस से सत्रह दो दो हज़ार तेईस तक चलेंगे। और इसमें यहाँ पे एग्ज़ाम डेट को लेके भी और सभी जानकारी जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये इसमें दी गई है। और इसकी लास्ट डेट सत्रह दो दो हज़ार तेईस है और इसमें आप लोग अगर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो भर दीजिए। और इसकी वैकेंसीज देख लीजिए आप लोग, ये देखिए tentative vacancy for all post age under M T S की दस हज़ार आठ सौ अस्सी अप्रॉक्स हैं और हवलदार in C B I C and C B N पाँच सौ उनतीस हैं, ठीक है। तो ये और भी इसका नोटिफिकेशन काफ़ी लंबा चौड़ा है, इसको आप लोग देख लीजिए, पढ़ लीजिए। और इसमें एज मांगी गई है वो अठारह से पच्चीस, ये देखिए अठारह सौ अठारह से पच्चीस एज मांगी गई है। और इसकी एलिजिबिलिटी जो है वो टेंथ पास मांगी गई है। देखिए लिखा हुआ है कैंडिडेट मस्ट है पास डे मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन और इक्विवेलेंट, और ये पास होना चाहिए सत्रह दो दो हज़ार तेईस तक। तो कैसे अप्लाई करना है आप लोग ये एस एस सी की S S C dot N I C dot in की वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और सरकारी रिजल्ट आप लोग जानते होंगे, वहाँ पे भी इसका आ गया होगा। इसकी फ़ीस सौ रुपये है, तो आप लोग चाहें तो अप्लाई कर दीजिए, अच्छी खासी वैकेंसी है अगर आप लोग एलिजिबल हैं इसमें। और इसका एग्ज़ाम के बारे में बात करें तो ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा और दो सेशन में ये डिवाइडेड है। ये सेशन वन, सेशन टू, ये सब्जेक्ट, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस और time duration for all four parts. तो ये दिया गया है न्यूमेरिकल एबिलिटी, मैथमेटिक्स वाला और रीजनिंग। और ये सेशन वन में, सेशन टू में जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश लैंग्वेज। तो सेशन वन के लिए पैंतालीस मिनट पैंतालीस मिनट दिए जाएंगे और यहाँ पे सेशन टू के लिए पैंतालीस मिनट दिए जाएंगे, ठीक है।
इसके अलावा नीचे और भी डिटेल में ये दिया गया है इसके बारे में। और फ़िज़िकल की बात करें, फ़िज़िकल टेस्ट जो मांगा गया है वो मेल के लिए 1600 मीटर इन 15 मिनट और फीमेल के लिए एक किलोमीटर इन 20 मिनट। ये फ़िज़िकल टेस्ट मांगा गया है हवलदार C B I C C के और सी बी एन के लिए, ठीक है। और यहाँ पे हाइट और चेस्ट के बारे में दिया गया है, एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल के लिए और चेस्ट इक्यासी मीटर होनी चाहिए और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर और वेट जो है अड़तालीस के जी। तो अगर आप आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे डाल दिया। तो इसका नोटिफिकेशन जो है मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है, ये यहाँ से आप लोग डाउनलोड करके इसको देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें Agriculture भर्ती के बारे में, तो Agriculture की भर्ती ये आई है directorate of groundnut research agriculture job. ये वॉक इन इंटरव्यू की जॉब है और अच्छी जॉब है, इसीलिए ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और इसमें टाइम काफ़ी कम है आप लोगों के लिए, बीस तारीख तक आप लोग इसमें अप्लाई करके इंटरव्यू आप लोगों का हो जाएगा। ये वॉक इन इंटरव्यू वाली जॉब है। और ये आप लोग टेलीग्राम चैनल Agriculture वाले जो भी स्टूडेंट हैं, टारगेट विद SAH join कर लीजिए। यहाँ पे Agriculture जॉब से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन जो भी आएंगे लेटेस्ट आप लोगों को यहाँ पे मिलते रहेंगे। तो देख सकते हैं आप लोग, ये मूंगफली अनुसंधान निदेशालय का ये नोटिफिकेशन है जो कि आईसीआर से एफिलेटेड है। और यहाँ पे इसकी पूरी जानकारी दी गई है। वेतनमान जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये दिया गया है और इसके आगे अवधि जो है एक साल की है, वो आगे बढ़ाई भी जा सकती है। और कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए आपकी एज और अधिक से अधिक 45 वर्ष होनी चाहिए साक्षात्कार के दिन। सामान्य सूचना से रिलेटेड जानकारी है, आप लोग इसको भी पढ़ सकते हैं हिंदी में और ये नीचे दिया गया इंग्लिश में। तो ये दोनों एक ही में जुड़े हुए हैं नोटिफिकेशन में, हिंदी और इंग्लिश दोनों। तो आप लोग ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे नोटिफिकेशन डाल दिया है। कल मैंने एक पोल करवाया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस टेलीग्राम चैनल पर आपको आ, कौन सी भर्तियों की जानकारी चाहिए। सिर्फ Agriculture में उन उन्यासी परसेंट लोग बोल रहे हैं, इक्कीस परसेंट लोग बोल रहे हैं सभी भर्तियों की जानकारी चाहिए। तो यहाँ पे ए, कोशिश करूँगा सभी भर्तियों की जानकारी देते रहने की, क्योंकि Agriculture की जानकारी दूंगा ही दूंगा, इसके अलावा अन्य भर्तियों की भी जानकारी दे दूंगा ताकि और लोग हैं जिनको जानकारी हो जाए। और Agriculture वाले Agriculture के अलावा, Agriculture में तो अपना करियर बनाए ही बनाए, Agriculture के अलावा दूसरी जगह भी अपना करियर बना सकें जो भी बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी अपडेट आप लोगों को मिलती रहेगी, लेटेस्ट न्यूज अपडेट। तो ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, सभी नोटिफिकेशन यहीं पे मिलते रहेंगे आप लोगों को।